हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं कढ़ी। बहुत ही टेस्टी कढ़ी है और फूली फूली पकौड़ी भी हैं इसमें। तो इसको बनाना बहुत आसान है दोस्तों। इसको बनाने के लिए आप ले लीजिए बेसन। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच बेसन ले लिया है। इसको हमने पहले ही छान वान के रख लिया था, तो आप भी बेसन को साफ ज़रूर कर लें। तो दो चम्मच बेसन हमने ले लिया है और एक चौथाई चम्मच इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और स्वादानुसार हम नमक डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे, पानी डाल देंगे और इसका एक थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। ये हम कढ़ी में डालने वाली पकौड़ी के लिए ये बैटर बना रहे हैं। तो इसी तरह से आप भी बना लीजिए। इसको बनाना बहुत आसान है। कढ़ी हम जिस तरह से बना रहे हैं इस तरह से कढ़ी अगर आप बनाएँगे तो सच बता रहे हैं कि आप पहली बात तो बहुत जल्दी कढ़ी बनाना भी सीख जाएँगे और दूसरी चीज़ है कि आपकी कढ़ी में बिल्कुल भी कच्चापन नहीं आएगा। तो ये बेसन हमने यहाँ पर लिया है, दो चम्मच बेसन हम लेंगे और इसको हम पहले भून लेंगे। भुने हुए बेसन की अगर आप कढ़ी बनाते हैं तो ये कढ़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी रहती है। तो इसको हम हल्की आंच पे ही भूनेंगे। दो से तीन मिनट में ही ये हमारा बेसन भुन जाएगा। बिल्कुल हमको इसका कलर नहीं चेंज करना है, बस इससे महक आनी शुरू हो जाए तो इसको हम हटा लेंगे। तो बेसन हमारा पूरी तरह से पक चुका है और अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल ये हम ले रहे हैं पकौड़ी बनाने के लिए। तो ये देखिए हमारा जो घोल है 10-15 मिनट के बाद अच्छे से फूल जाएगा और अब हम इसकी पकौड़ियाँ बनानी शुरू कर देंगे। इस घोल को 10 से 15 मिनट आप ज़रूर रखिए। जब आप 10-15 मिनट के लिए रखेंगे तो ये अच्छे से सेट हो जाता है और इसकी पकौड़ी भी फूली फूली सी बनती हैं। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मुझे कमेंट करके भी बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो ये हमने पकौड़ियाँ भी बना ली हैं। पकौड़ी जब हमारी पक जाएँगी तो हम इनको निकाल लेंगे और ये तेल हमारा ज़्यादा था तो हमने कम कर लिया है। यहाँ पर हमने डाल दी है आधा चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच हमने यहाँ पर सरसों दाना लिया है और करी पत्ता हमने लिया है, दो लाल मिर्ची ली है। करी पत्ता हमारा सूखा हुआ है, अगर आपके पास हरी हरी करी पत्ती है तो आप डाल दीजिए, बहुत अच्छा है। और ये जीरा हमने ले लिया है आधा चम्मच। ये सारे मसाले हमारे तेल में पक जाएँगे तो हम इसी तेल में पानी डाल देंगे। आप चाहें तो पानी में मसाले घोल कर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने पानी में मसाले नहीं घोले हैं, हमने डायरेक्ट तेल में पानी डाल दिया है। और अब हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, तो एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और आधा चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो इसमें धनिया और गरम मसाला ना डालें तब भी आप कढ़ी बना सकते हैं, तब भी ये कढ़ी आपकी टेस्टी बन जाएगी। और उधर हमने जो बेसन भून के रखा था उसका हमने घोल बना लिया है दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हैं ये घोल हमारा तैयार है। बिल्कुल पतला पतला सा घोल आपको बनाना है, पानी में बेसन को घोलना है। तो हमने घोल बनाकर तैयार कर लिया था और अब इसको हम इसी मसाले में डाल देंगे। घोल बनाते समय मेरी वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाई है दोस्तों, उसके लिए सॉरी। तो आगे देखिए, हमने कढ़ाई में पूरा घोल डाल दिया है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। ये कढ़ी है तो बेसन की कढ़ी होती है तो इसलिए इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा लगता है, क्योंकि जब ये पकने लगती है तो ये गाढ़ी भी होती है तो इसलिए पानी आप अपने अंदाज से डाल दीजिए। यहाँ हमने लगभग ढाई गिलास पानी डाल दिया है और एक से दो गिलास हमने बेसन में भी डाला था। लगभग हमने यहाँ पर चार गिलास पानी का इस्तेमाल किया है दोस्तों। तो ये ग्लास भी हमारा छोटा ही है, बहुत बड़ा ग्लास नहीं है तो हमने चार ग्लास पानी यहाँ पर डाल दिया है। अपने स्वाद अनुसार आप नमक डाल दीजिए और अब इसमें ढक्कन लगा दीजिए। अब हम इसमें थोड़ा सा दही भी मिलाएँगे तो हमने दो चम्मच दही ले लिया है। ये दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं है, ये ताज़ा दही है। तो दो चम्मच हमने ले लिया है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। जब अच्छे से मिल जाएगा हमारा ये दही तो ये गुठलियाँ नहीं बनाएगा तो इसलिए आप घोल कर ही डालिए, इसको थोड़ा मैश करके ही डालिए। अब हम ढक्कन उठाएँगे और एक बार कढ़ी को चला देंगे। गैस का फ्लेम हम बिल्कुल स्लो कर देंगे। स्लो फ्लेम करके ही आप कढ़ी में दही डालिए, नहीं तो आपकी कढ़ी पूरी तरह से ख़राब हो जाएगी, दही आपका फट जाएगा। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो होना चाहिए और इसको जब आप डालें, जब दही डालें कढ़ी में तो बराबर इसको चलाते रहें। अच्छे से चलाएँगे तभी ये अच्छे से घुल पाएगा, नहीं तो ये डालते डालते ही फट जाता है। इसलिए गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखना है और अच्छे से इसको चला देना है। चलाने के बाद हम इसमें जो हमने पकौड़ियाँ बनाकर रखी थी, वो पकौड़ी भी हम इसमें ऐड कर देंगे। एक एक करके सारी पकौड़ी ऐड कर देंगे और लगभग पाँच मिनट के लिए हम फिर से ढक्कन लगा देंगे। पकौड़ियाँ डालकर पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन को फिर से हटाएँगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारी कढ़ी लगभग बिल्कुल बनकर तैयार है और ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। आप इसको चावल के साथ खाएँ, रोटी के साथ खाएँ। अगर आप पूड़ी खाना पसंद करते हैं तो आप पूड़ी के साथ भी इस कढ़ी को खा सकते हैं। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है और बिल्कुल भी इसमें कच्चापन नहीं आता है। अब हम इसमें थोड़ा सा तड़का भी लगा देते हैं। अगर आपकी मर्ज़ी हो तो तड़का लगाइए, नहीं तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं। तो यहाँ हमने सरसों का तेल ले लिया है और सरसों का तेल जब हमारा गर्म हो जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और यहाँ पर हम थोड़ी सी हींग भी डाल देंगे और हींग डालने के बाद हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। तो आप कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल दीजिए और कश्मीरी मिर्ची डाल करके आप तुरंत इसका तड़का लगा दीजिए दोस्तों। अगर आपका मन करे तो आप तड़का लगाइए, अगर मन ना करे तो आप नहीं भी लगाएँ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपकी कढ़ी ऐसे भी आपको टेस्टी ही लगेगी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।